नमस्कार दोस्तों, मैं यारी आप सभी लोगों को मेरा YouTube channel KnowUrCar में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम कुछ ऐसे चीज़ के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है एक जो लोग नई कार लेने के लिए सोचते हैं या लेते हैं उनके लिए। देखिए दोस्तों, सभी लोगों के लिए जो लोग कार ख़रीदते हैं उनके लिए वो Car Delivery का दिन बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, ताकि आप सुबह से उसके बारे में सोचते रहते हैं कि कैसे लेना है कार, मतलब कैसे लाएंगे शोरूम से, कब जाएंगे शोरूम, क्या-क्या पेपर वर्क करना पड़ेगा, इसके बारे में बहुत सारे आप सोचते हैं। तो उसके रिगार्डिंग मैं एक ये वीडियो बना रहा हूँ आपको, क्या-क्या प्रोसीजर आप फॉलो करेंगे ताकि आपको इजी रहे, उस दिन इतना टेंशन ना रहे आपको। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कुछ नोट डाउन किए हैं पॉइंट, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो मेरा फर्स्ट पॉइंट है, जब आप जा रहे हैं डिलीवरी के दिन, आप सारे पेपर वर्क ख़त्म करके जाइए कि जो जो भी पेपर वर्क आपको असाइन किया गया है शोरूम की तरफ से, सारे पेपर्स रेडी करके जाएं ताकि कोई दिक्कत ना हो वहाँ पे। सारे पेपर वर्क को ख़त्म करके जाएं। नंबर टू में, अगर पॉसिबल हो तो एक कार मैकेनिक को साथ में ज़रूर लेके जाएं। समझ आए ना मेरा बात को? आप कार मैकेनिक जो जिसका अगर कार मैकेनिक ना हो तभी चलेगा, अगर किसी ऐसा बंदे को साथ में लेके जाए जिसके मतलब जिसका कार के ऊपर थोड़ा नॉलेज हो, मैकेनिकल नॉलेज हो, ओके। अगर नंबर तीन के बारे में बात किया जाए तो आप वहाँ पे जाने के बाद जो सेल एग्जीक्यूटिव जो गाइड होते हैं, सेल्स गाइड होते हैं शोरूम में, उनके साथ आप फ्रेंडली इंटरेक्ट, इंटरेक्शन लीजिए, ताकि ऐसा ना हो कि वो आपके साथ ऐसा मिल जाए ताकि आपको सारी चीज़ में कोई कठिनाई का सामना करना ना पड़े। तो behave friendly with sale executive. और नंबर चार पे अगर हम बात करेंगे तो जिस दिन आपको डिलीवरी डेट दिया गया है या डिलीवरी टाइम दिया गया है, उस टाइम से पहले ही आप शोरूम में पहुंच जाए, एक डेढ़ घंटा या दो घंटा पहले पहुंच जाए, ताकि so that you can inspect your car smoothly. अब जो कार आपको डिलीवरी करने के लिए मतलब रेडी वो लोग करने वाले हैं या किए हैं, उसको आप थोड़ा इंस्पेक्ट, इंस्पेक्शन कर लीजिए उस कार का, ताकि वहाँ पे कोई स्क्रैच ना हो, आ, उसका रनिंग मीटर कितना रनिंग हुआ है और टायर प्रेशर ठीक है कि नहीं, और <clears throat> पावर विंडो काम कर रहा है कि नहीं, बाकी सारे चीज़ों के नहीं कर ले रहे हैं ना कोई, तो आप खिलौना नहीं खरीद रहे हैं पाँच सात लाख या उससे ज़्यादा खर्च करके नई कार ले रहे हैं, तो ये सब चीज़ तो देखना ही पड़ेगा। तो ये सब चीज़ देखने के लिए आपको थोड़ी पहले ही पहुँच जाना चाहिए शोरूम पे। ये नंबर चार गया। नंबर पाँच में अगर आप इंस्पेक्शन के टाइम वो जो पहले पहुँचने की बात मैंने जस्ट पहले ही बताया, वो उसका और एक पॉइंट है कि आप इंस्पेक्शन करने से पहले कोई भी चीज़ आपका गाड़ी में लगाने के लिए मत दीजिए। जैसे कि वो लोग क्या होता है कि कुछ एक्सेसरीज देते हैं वो लोग या लगाते हैं, तो उनको मत लगाने दीजिए, ताकि आप कार को इंस्पेक्शन अच्छे से कर लीजिए, उसके बाद ही उनको कुछ लगाने के लिए बोले या फिर आपका सामने में उनको लगाने के लिए बोले। जैसे कि सीट कवर हुआ, म्यूजिक सिस्टम हुआ, म्यूजिक सिस्टम आप लगाने से पहले थोड़ा चेक कर लीजिए। जैसे कि सीट कवर जो नया आता है सीट, उनमें थोड़ा देख लीजिए कहीं कट फट तो नहीं हुआ है, मैला गंदा तो नहीं हुआ है, उसके ऊपर में सीट कवर लगाने के लिए बोलिए, नहीं तो वो लोग पहले लगा के वो दे देते हैं, जो कि अंदर में आपको मैला सीट मिल जाए या म्यूजिक सिस्टम ठीक ना मिले। तो एसेसरीज आप पहुंचने के बाद, कार को इंस्पेक्शन करने के बाद ही उनको लगाने के लिए बोलिए। नंबर छः की अगर बात करते हैं, जो कार में आजकल सभी कार में आपको पता ही होगा कि सारे चीज़ सेंसर में होते हैं और बहुत सारे नए नए फीचर आते हैं। तो Car Delivery लेने से पहले वो जो सेल एग्जीक्यूटिव आपका होता है, सेल्स पर्सन, उनसे सारे सेंसर्स के बारे में, सारे फीचर्स के बारे में, जो जो नई चीज़ आई है थोरोली उसके बारे में पूछ लीजिए। अगर किसी में कोई डाउट है तो फिर से पूछ लीजिए, उनमें कोई मतलब हेजिटेशन नहीं रखना चाहिए। वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आजकल सारे कारें सेंसर्स के बारे में, मतलब सेंसर्स पे ही चलते हैं। तो अगर कहीं आपको कुछ नॉलेज ना हो उस सेंसर के बारे में और वो सेंसर ठीक से काम कर रहा है नहीं कर रहा है, तो उसके इसीलिए वो जो सेल पर्सन होता है उस उससे आप पूरा डिटेल थोरोली उससे पूछ लीजिए उस चीज़ों के बारे में। ये गया नंबर छः। नंबर सात में आप कभी मत भूलिए इस चीज़ को, Car Delivery लेने से पहले आप एक शॉर्ट ड्राइव ज़रूर कीजिए। अगर आपको कार चलाना नहीं आता है तो जिसको लेके आप साथ में जाइए, जो पहले मैं बात किया था कार मैकेनिक्स के बारे में या कार में नॉलेज होने वाला कोई बंदे के बारे में, तो उसके साथ थोड़ा शॉर्ट ड्राइव ज़रूर लीजिए और चेक कीजिए कि कार का एसी ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, म्यूजिक सिस्टम ठीक से कर काम कर रहा है कि नहीं, इंजन ठीक से चल रहा है कि नहीं। इन सभी चीज़ों में टेक्निकल फीचर्स में थोड़ा मतलब <clears throat> कंफर्म होने के लिए थोड़ा शॉर्ट ड्राइव ज़रूर लीजिए। अगर न, और आइए लास्ट में नंबर एट, लास्ट पॉइंट मेरे हिसाब से, तो ये जो बाकी सात चीज़ें मैंने बताई है आपको, इन सात चीज़ों को तब कीजिए जब आपका पेपर वर्क जो होता है ना, फाइनल सिग्नेचर सारे पेपर में आपको करना पड़ता है, वो सिग्नेचर करने से पहले इन सब चीज़ों को कर लीजिए, ताकि अगर आप एक बार पेपर मतलब साइन कर लिए सारे पेपर्स में, मतलब वो कार आपकी हो गई है, उसके बाद अगर आप किसी को कोई प्रॉब्लम के बारे में बताइए तो वो अलग चीज़ हो जाता है, वो लोग कर देंगे, ऐसा कोई बात नहीं कि वो लोग अवॉइड करेंगे, कर देंगे। फिर भी पेपर फाइनल पेपर में सिग्नेचर करने से पहले ही आप इन सभी चीज़ों को ध्यान से देख लीजिए। तो दोस्तों यही था ये वीडियो। तो ये मेरे ख्याल से तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आप लोगों के लिए। मैं भी जब नई गाड़ी ली थी तब भी बहुत परेशान हुआ था इन सब चीज़ों के बारे में। तो आशा करता हूँ आप इनके ऊपर थोड़ा ध्यान रखेंगे। और बस इतना ही जानकारी आपको देना था। बस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, और आप सोचते हैं कि ये वीडियो आपको दोस्तों के लिए भी जानना ज़रूरी है तो शेयर कीजिए, और इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो बनाता रहता हूँ। Okay friends, thank you, bye bye.